राजस्थान में विधानसभा के लिए वोटिंग हो चुकी है। तीन दिसंबर को चुनाव के नतीजे भी आ जाएँगे। वहीं चुनाव से पहले ही राजस्थान में लगता है कि रिवाज बदलने को है। दरअसल राजस्थान में हर पांच साल बाद सरकार की उलटफेर होती रही है, लेकिन इस बार शायद राजस्थान की जनता को गहलोत सरकार की योजनाओं ने ज्यादा ही प्रभावित कर दिया है। हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि राजनीति ज्योतिषियों की माने तो एक बार फिर से अशोक गहलोत की सरकार राजस्थान में बन सकती है, लेकिन ये राजनीति है और यहाँ कुछ भी हो सकता है। और अगर राजस्थान में कांग्रेस की सरकार नहीं बनी तो उसका सबसे बड़ा कारण खुद अशोक गहलोत होंगे। अशोक ने इस पांच सालों में कई ऐसी गलतियां की हैं। ऐसा नहीं है कि गहलोत को पता नहीं था कि वो गलतियां कर रहे हैं, जिसका परिणाम उनको आगे आने वाले समय में मिल सकता है। लेकिन शायद अशोक गहलोत अपने आप को सेट करने में इतना बिजी हो गए, वो भूल गए कि पार्टी के बिना किसी भी नेता का कोई अस्तित्व नहीं होता है। बागी उम्मीदवारों को कभी मनाने की कोशिश नहीं की। राजस्थान गलियारों में सबसे ज्यादा चर्चा ये है कि गहलोत ने कांग्रेस के बागी उम्मीदवारों को कभी मनाने की कोशिश नहीं की। अशोक गहलोत चाहते तो उनको मनाकर उन्हें चुनाव लड़ने से रोक सकते थे, लेकिन गहलोत ने कोशिश तक नहीं की। खबरों की माने तो अशोक गहलोत अलग ही गेम खेल रहे हैं। देखा जाए तो राजस्थान में पूर्ण बहुमत की सरकार बन सकती थी, लेकिन गहलोत खुद ऐसा नहीं चाहते थे। शायद गहलोत को लगता है कि अगर ऐसा होता तो उनके हाथ से राजस्थान की चाबी छीन सकती थी। गहलोत को पता है कि पूर्ण बहुमत ना सही, वो तोड़ मरोड़ कर किसी भी तरह अपनी सरकार बना ही लेंगे और ऐसा ही उनकी प्रतिष्ठा भी पार्टी में कामयाब रहेगी। गहलोत करते रहे हैं पायलट को अपमानित। सचिन पायलट और अशोक गहलोत के बीच मतभेद किसी से छिपा नहीं है। कहा तो ये जाता है कि गहलोत किसी भी हालत में कोई भी कार्यभार पायलट को सौंपना नहीं चाहते। भले ही पायलट को डिप्टी सीएम बना दिया गया हो, लेकिन आज तक पायलट कोई और पद संगठन में उनको नहीं मिला है। यही नहीं, कई बार सचिन पायलट के लिए गहलोत बड़ा बयान भी दे चुके हैं। कई बार गहलोत ने सचिन पायलट के लिए भरे मन से अपमानजनक बातें भी कही हैं। सचिन पायलट की बात करें तो 2018 के विधानसभा चुनाव में उन्होंने कोई कोर कसर नहीं छोड़ी। रिपीट, सचिन पायलट की अगर बात करें तो 2018 के विधानसभा चुनाव में उन्होंने कोई कोर कसर नहीं छोड़ी। जब पायलट बागी हुए तो कई कार्यकर्ताओं ने पायलट का साथ भी दिया। हालाँकि गहलोत और पायलट के बीच की मतभेद छह महीने पहले खत्म हो गई है, लेकिन कहना गलत नहीं होगा कि सिर्फ दिखावा भी हो सकता है, क्योंकि ना तो इस चुनाव में दोनों ने एक साथ कोई रैली की, ना ही कोई रोड शो किया। और ये बात भी कहीं गलत नहीं है कि राजस्थान की जनता पायलट को कितना पसंद करती है। गुर्जर वोट तो सिर्फ और सिर्फ पायलट के कारण ही कांग्रेस के खेमे में है।
पेपर लीक का मामला बार बार उठाना। राजस्थान की पहचान एक जमाने में राजा और रजवाड़ों के कारण काफी हुआ करती थी, लेकिन अब राजस्थान की पहचान सरकारी नौकरियों में होने वाले घोटाले की बन गई है। रिपोर्ट के माने तो इन पांच सालों में कुछ सत्रह बार पेपर लीक का मामला सामने आया है। राजस्थान में नौकरी माने दुकान में लगे सामान की तरह है कि कोई भी पैसे देकर खरीद सकता है। अब राजस्थान में इस बार छियासठ लाख के करीब अठारह से इक्कीस के युवा वोटर्स ने वोट डाला है। इस वर्ग में ना जाने कितने वोटर्स हैं जो बार बार पेपर लीक होने से दुखी हैं। वैसे भी राज्य सरकार पर आरोप भी लगा है कि वो मामले को लेकर लापरवाही दिखा रही है और प्रदेश के मुखिया होने की वजह से इसका खामियाजा गहलोत को भरना पड़ रहा है। वैसे भी बीजेपी ने इस बार इस मुद्दे को जमकर और सजाकर जनता के सामने परोसा है। खुद पीएम मोदी ने राजस्थान के कई जनसभाओं में इस मुद्दे को जनता के सामने रखा। अब ऐसे में राजस्थान के युवा वोटर्स गहलोत के लिए महंगे साबित हो सकते हैं। योजनाओं को ठीक से लागू नहीं करना। पांच साल पहले कांग्रेस ने राजस्थान की जनता के लिए बड़े-बड़े वादे किए थे, लेकिन कथनी और करनी का अंतर काफी ज्यादा मार्जिन के साथ दिखाई दे रहा है। कई योजनाओं में लापरवाही बरती गई तो कई योजनाएं भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ गई। ये आधी अधूरी योजनाओं को शायद जनता पचा नहीं पाई। उदाहरण के तौर पर राजस्थान में सवा करोड़ महिलाओं को स्मार्टफोन देने की घोषणा कांग्रेस ने की थी, लेकिन जमीनी हकीकत पर सिर्फ 20 से 25 लाख ही स्मार्टफोन जनता में बांटे गए हैं। यही फ्लैगशिप स्कीम और बेरोजगारी भत्ता स्कीम के साथ भी हुआ है। खाली रहे दो दो साल तक पद। अब इसे विभाग की लापरवाही कहें या फिर अशोक गहलोत की मनमानी। राजस्थान में बोर्ड निगमों के साथ साथ कई और पद सालों से खाली पड़े हैं, जिसके लिए कसूरवार सीएम अशोक गहलोत ही होंगे, जो नियुक्त सरकार के बनने के बाद छह महीने के अंदर ही हो जानी चाहिए थी नियुक्ति, वो नियुक्तियां अब तक भरी जा रही हैं। अलग अलग समुदायों को खुश करने के लिए चुनाव से तीन चार महीने पहले कई बोर्ड का निर्माण तो किया गया, लेकिन आपको जानकर ये हैरानी होगी कि उस पर नियुक्ति आचार संहिता लागू होने से ठीक दो घंटे पहले की गई है। तो अंदाजा आप लगा सकते हैं कि ये जो मुख्य बिंदु हैं ये कारण हो सकते हैं अशोक गहलोत की हार का। मैं यहाँ कांग्रेस की बात नहीं कर रही हूँ, मैं यहाँ अकेले अशोक गहलोत की बात कर रही हूँ। वैसे तो पूरी तरह से अशोक गहलोत आश्वस्त हैं कि वो जीतने वाले हैं। कई राजनीतिक पंडित भी कह रहे हैं कि कांग्रेस वापसी कर रही है, रिवाज बदलेगा, लेकिन अगर कांग्रेस हारती है तो हार का मुख्य कारण अशोक गहलोत ही होंगे। कमेंट्स करके आप जरूर बताएं कि राजस्थान में अगर कांग्रेस हारती है तो क्या वाकई अशोक गहलोत की वजह से या फिर किसी और वजह से।